हेलो गाइस, तो चलिए आज हम एक टॉपिक देखते हैं। एक बहुत बेसिक डाउट है और ये बहुत क्रिटिकल है जो बहुत सारे कोचिंग सेंटर्स पे गलत पढ़ाया जाता है और इसका हम आज खंडन करते हैं कि ये कैसे गलत है और क्या चीज़ सही है। तो क्वेश्चन ये है कि जो डोल्ड्रम है क्या ये ITCZ के साथ शिफ्ट करता है नॉर्थवर्ड और साउथवर्ड या नहीं। अब डोल्ड्रम क्या है? एक रीजन ऑफ काम, एक स्टेबल एयर का एटमॉस्फेयर जो पूरे इक्वेटोरियल रीजन पे पाया जाता है। कब? जब सन हमारा यहाँ पे वर्टिकल होता है इक्वेटर पे। तो जब सन हमारा इक्वेटर पे वर्टिकल होता है तो यहाँ पर हाईएस्ट टेम्परेचर होता है। यहाँ से कन्वेक्शनल करंट ऊपर उठती हैं, नॉर्थ और साउथ जाती हैं, फिर जेट बन के जेट बन के नॉर्थ और साउथ जाती हैं, फिर नीचे उतरती हैं और वापस ट्रेड की तरह नीचे से वापस इक्वेटर की तरफ आती हैं। पर फेरल के लॉ के अनुसार वो राइट साइड मुड़ जाती हैं अपने, तो राइट वर्ड मुड़ती हैं तो वो नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की तरफ मुड़ती हैं, चलती हैं। North east south, south east से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ सदर्न हेमिस्फीयर में चलती हैं। तो जब वो यहाँ पर आके मिलती हैं लेटरल मूवमेंट के कारण वो यहाँ पर हवाएँ मिक्स नहीं हो पाती और एक स्टेबल एटमॉस्फेयर का एनवायरनमेंट बन जाता है। यहाँ पर एक स्टेबल एयर बन जाती है जिसे हम कहते हैं doldrum, region of calm, area of stable air, जहाँ पे हवाएँ मिक्स नहीं हो पाती, कोई साइक्लोन नहीं बना पाती, यहाँ पर हवाएँ आपस में इंटरेक्ट नहीं कर पाती और वो ऐसे पैरेलल चलती रहती हैं यहाँ पे। तो जब हमारी उत्तर की ट्रेड और दक्षिण की ट्रेड यहाँ आकर मिलती हैं, दोनों से दोनों इंटरेक्ट करती हैं, तो यहाँ पर बनाती हैं वो ITCZ, जिसे कहते हैं हम इंटर ट्रॉपिकल, ट्रॉपिक्स के बीच का एरिया, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन, जहाँ पर कन्वर्ज करती हैं उत्तर की और दक्षिण की ट्रेड आके। अब यहाँ पर जब ये स्टेबल एटमॉस्फेयर बन जाता है, यहाँ पर स्टेबल एयर, इसको कहते हैं डोल्ड्रम। दिस इज कॉल्ड असमंजस की स्थिति, जहाँ पर एयर डिसाइड नहीं कर पाते इसको किस डायरेक्शन में जाना है, और यहाँ पर ये स्टेबल एनवायरनमेंट बनाते हैं। अब इसके बाद होता क्या है, मार्च के बाद जब सन नॉर्थवर्ड जाता है तो 21 जून को हाईएस्ट टेम्परेचर होना चाहिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, जब सन वर्टिकल होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, पर ऐसा होता नहीं। हाईएस्ट टेम्परेचर होता है थार डेजर्ट के राजस्थान में गंगानगर में। तो ITCZ क्या होती है, ये हमारी चलती है पैरेलल आइसोथर्म के। आइसोथर्म क्या होती हैं? समतापीय रेखाएं जो लैटिट्यूड्स के पैरेलल चलती हैं, ठीक है। अब ITCZ जैसे जैसे ऊपर शिफ्ट करता है किसके वजह से? आइसोथर्म की वजह से। आइसोथर्म की क्या प्रॉपर्टी होती हैं? जो आइसोथर्म लाइंस होती हैं ये हमारी लैटिट्यूड्स के पैरेलल होती हैं वैसे तो, पर ये हाईएस्ट टेम्परेचर जहाँ पर होता है, हाईएस्ट टेम्परेचर और लोएस्ट प्रेशर, वो गर्मियों में कहाँ पर होगा? लैंड पे। गर्मियों में क्यों? क्योंकि सन यहाँ पर वर्टिकल होगा, तो आई आइसोथर्म यहाँ पर बेंड कर जाएगी, उसी के ऊपर हमारा ITCZ है तो वो भी बेंड कर जाएगा। तो जब सन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे वर्टिकल होगा बिल्कुल ऐसे सीधा, तो यहाँ पर ITCZ नहीं होगा, ITCZ चला जाएगा आइसोथर्म पे जो पहुँच चुकी है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से भी ऊपर। तो जो साउथ की ट्रेड है जो यहाँ पर आके नॉर्थ की ट्रेड से मिल रही थी, अब वो ढूंढ रही है लोएस्ट प्रेशर, पर उसको लोएस्ट प्रेशर इक्वेटर पे मिलता नहीं, तो इक्वेटर को वो क्रॉस करके फेरल के लॉ के अकॉर्डिंग मुड़ जाती है अपने राइट डायरेक्शन में। राइट डायरेक्शन कौन सी? साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट, जो हम कहते हैं मॉनसून। ये हमारा मॉनसून की हवाएँ आती हैं, कौन सी है ये? साउथ की ट्रेड। तो यहाँ से जब हमारी ये हवाएँ इधर मुड़ती हैं तो ये अरेबियन ब्रांच और बे ऑफ बंगाल ब्रांच के फॉर्म में इंडियन लैंडमास पे रेनफॉल करती हैं। अब ये ढूंढ रही हैं लोएस्ट प्रेशर यहाँ पर, तो ये आकर पहुँचती हैं राजस्थान के लोएस्ट प्रेशर तक। पर अगर यहाँ पर डोल्ड्रम होता, क्योंकि सन यहाँ पर वर्टिकल है और यहाँ पर डोल्ड्रम होना चाहिए, यानी यहाँ पर एयर स्टेबल होनी चाहिए। अगर एयर स्टेबल होती तो यहाँ पर मॉनसून की हवाएँ नॉर्थ इंडिया, पंजाब, हरियाणा तक, राजस्थान तक नहीं पहुँचती, क्योंकि बीच में तो आ गया डोल्ड्रम। पर ऐसा होता नहीं। जो मॉनसून की हवाएँ हैं वो उत्तर की ट्रेड से दक्षिण की ट्रेड बंगाल की खाड़ी में मिलती हैं, बे ऑफ बंगाल में, और साइक्लोन बना के वो चलती हैं इंडिया के कोस्टल एरिया पे हिट करती हैं, और यहाँ पर आगे रेनफॉल करती हुई पूरे इंडिया में मानसून लाती हैं। यहाँ से अरेबियन ब्रांच आती है जो वेस्टर्न कोस्ट पे बारिश करती हैं, फिर यहाँ से एंटर करती हैं और नॉर्थ इंडिया तक आती हैं। पर अगर यहाँ पर डोल्ड्रम होता तो यहाँ पर एयर नॉर्थवर्ड नहीं जा पाती, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर हवाएँ नहीं जा पाती, इसीलिए डोल्ड्रम एग्जिस्ट नहीं करता। सन वर्टिकल होता है इक्वेटर के बाद ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक, बट हाईएस्ट टेम्परेचर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से भी ऊपर जाता है और इसी वजह से हवाएँ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को भी क्रॉस करके मानसून की हवाएँ यहाँ पर हिट करती हैं। तो ये प्रूव करता है कि डोल्ड्रम जो है ITCZ के साथ शिफ्ट नहीं करता। डोल्ड्रम सिर्फ एग्जिस्ट करता है यहाँ पर इक्वेटर पे, कब? मार्च और सितंबर में। सिर्फ मार्च और सितंबर में डोल्ड्रम यहाँ पर एग्जिस्ट करता है, उसके बाद वो लैप्स हो जाता है। क्लियर? अब डोल्ड्रम के बनने का कारण क्या था कि सन यहाँ पर वर्टिकल था और इसी वजह से यहाँ पर हाईएस्ट टेम्परेचर था, और हाईएस्ट टेम्परेचर होने की वजह से आई दोनों उत्तर की और दक्षिण की ट्रेड कन्वर्ज कर रही थी, इसीलिए यहाँ पर डोल्ड्रम था। सेम पॉइंट पर हाईएस्ट प्रेशर था, हाईएस्ट टेम्परेचर और सन भी वर्टिकल। पर यहाँ पर क्या है, सन वर्टिकल है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, बट हाईएस्ट टेम्परेचर है यहाँ राजस्थान के गंगानगर में, समर में, जब इंडिया में, इंडिया में जो अभी समर चल रहा है, तो डोल्ड्रम यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं कर सकता। तो ये था, ये चीज़ हमारी प्रूव करती है कि डोल्ड्रम हमारा सिर्फ इक्वेटर पे एग्जिस्ट करता है और कहीं पर भी किसी भी ट्रॉपिक रीजन में एग्जिस्ट नहीं करता। Thank you.